हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Shivshankar Vyas, assistant professor, government law PG college Bikaner. LLB first year की हमारी PIL की क्लास और हम लोक अदालत पे चर्चा कर रहे थे। थोड़ा सा गैप हो गया कोविड की चलते, कुछ परेशानियों के चलते क्लासेस थोड़ा सा डिले हो जाती है। जैसा कि कुछ एक दो स्टूडेंट्स ने कहा कि साहब थोड़ी सी हमें समझ में दिक्कत आ रही है, तो मैं उनसे ये कहूँगा कि जो हम आपको नोट्स अवेलेबल करा रहे हैं, आप हमारी क्लास को उन नोट्स के साथ में अटैच करके पढ़िए। आप उस नोट्स का प्रिंट आउट निकालिए और उसके साथ फिर आप जब उस टॉपिक को समझने का प्रयास करेंगे तो मेरा मानना है कि आपको ज़्यादा समझ में आएगा। काफ़ी विद्यार्थियों ने हमें कहा भी है कि साहब इसके ज़रिए हमें अच्छी तरीके से समझ में आ रहा है। तो मेरा आपसे निवेदन रहेगा कि कोविड में आप बाहर तो नहीं जा सकते, अगर घर में प्रिंटर है तो ठीक, अन्यथा आप मोबाइल में क्या कीजिए कि नोट्स को सामने पिक्चर रखते हुए ईयरफोन से उसे अगर सुनेंगे तो आपको बात ज़्यादा अच्छी समझ में आएगी। आज हम बात करेंगे लोक अदालतों के क्षेत्राधिकार की, जुरिस्डिक्शन ऑफ Lok Adalats. Section 19 clause 5, यानी कि जो विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम हम पढ़ रहे हैं, उस विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम की धारा 19 क्लोज 5 में लोक अदालतों के क्षेत्राधिकार के बारे में चर्चा की गई है। लोक अदालत के क्षेत्राधिकार की जब हम बात करें तो इसमें मामले दो तरीके से लोक अदालत में आएंगे। एक, जहां लोक अदालत स्थापित है या जहां लोक अदालत का आयोजन किया जाना है, उस क्षेत्र के न्यायालय में लंबित प्रकरण, यानी कि मामला पहले से कोर्ट में लंबित है। उदाहरण से समझिए कि हम Bikaner के हैं और हमें ये है कि Bikaner में लोक अदालत का आयोजन किया जाना है। जैसा कि हम अपनी पहली क्लास में पढ़ चुके हैं कि लोक अदालतों का आयोजन समय समय पर किया जाता है। तो Bikaner की लोक अदालत के क्षेत्र में जितने न्यायालय हैं, उन न्यायालयों में कोई मामला पहले से लंबित है तो वहाँ मामले को भेजना। और दूसरा होता है सीधे ऐसे प्रकरण जो लोक अदालत के क्षेत्रीय न्यायालय में आते हैं लेकिन वो न्यायालय में संस्थित नहीं किया गया है, यानी कि दो तरीके से मामले लोक अदालत में जा सकेंगे। ऐसे मामले जो न्यायालय में पहले से लंबित हैं या ऐसे मामले जो न्यायालय में लंबित नहीं हैं, वे निपटारा करने के लिए, समझाइश और समझौता करने के लिए क्या किए जाएंगे, सीधे लोक अदालत में चले जाएंगे। अब हम पहले ही बात करें लोक अदालत में ऐसे मामले जो कोर्ट में लंबित है उसके माध्यम से जाने वाले, यानी कि अदालत के माध्यम से लोक अदालत में वाद। इस अधिनियम की धारा 20 क्लोज 1 में कहा गया है कि लोक अदालतों द्वारा मामलों का संज्ञान के विषय में ये धारा प्रावधान करेगी 20(1। यदि न्यायालय में लंबित किसी वाद का पक्षकार, पहला तरीका हम क्या अपना रहे हैं, कोई कोई मामला पहले से न्यायालय में लंबित है, उस वाद का पक्षकार ये चाहता है कि उसके प्रकरण का निपटारा लोक अदालत के माध्यम से हो तथा विरोधी पक्षकार ने भी इसके लिए सहमति दे दी है, तो उस स्थिति में यदि न्यायालय इस बात से संतुष्ट होता है कि मामले का लोक अदालत के माध्यम से शीघ्र से निपटारा किया जाने की संभावना है, तो ऐसे मामले को लोक अदालत में संज्ञान लेने के लिए भेज सकेगी तथा संबंधित न्यायालय उस मामले को लोक अदालत में भेजे जाने का डायरेक्शन देगी। लेकिन ऐसे भेजने से पूर्व न्यायालय दोनों पक्षकार को समुचित सुनवाई का अवसर देगा कि भाई क्यों आपका मामला लोक अदालत में भेज दिया जाए। प्रकरण लोक अदालत में लाए जाने के बाद लोक अदालतें पक्षकारों के बीच आपसी समझौते द्वारा उसका निस्तारण करेगी और अपना निर्णय देगी, जिसे अवार्ड हिंदी में पंचाट कहा जाता है। यदि मामले में पक्षकारों की सहमति नहीं होती है, समझौता नहीं होता है, तो प्रकरण उस न्यायालय को वापस लौटा दिया जाएगा जहां से वो लोक अदालत में भेजा गया था। तो सीधी सी बात, धारा 20 क्लोज 1 कहती है कि कोई मामला पहले से न्यायालय में लंबित है, दोनों पक्षकार सहमत है कि उनका मामला लोक अदालत के माध्यम से निपटाया जाए, न्यायालय को भी ऐसा लगता है कि मामला लोक अदालत के माध्यम से शीघ्रता से निपटाया जा सकता है, दोनों पक्षकारों को सुनवाई का अवसर देगी, उसको देने के बाद मामले पर सहमति बनने पर लोक अदालत में भेजने का निर्देश देगी। लोक अदालत में दोनों पक्षकारों के बीच में समझौते के द्वारा मामले का निस्तारण कराया जाएगा। अगर दोनों पक्षकारों के बीच में समझौता हो जाता है और मामले का निपटारा हो जाता है तो इसे अवार्ड यानी कि उस निर्णय को हम अवार्ड और हिंदी में पंचाट कहेंगे। और अगर समझौता नहीं होता है तो उस प्रकरण को वापस उसी न्यायालय में लौटा दिया जाएगा जहां से वह भेजा गया था। अब आता है सीधे मामला लोक अदालत में, यानी कि आप दो पक्षकारों का जो मामला है पहले से किसी न्यायालय में लंबित नहीं है तो सीधा लोक अदालत में निर्णय निर्धारण के लिए प्रस्तुत किया जाएगा।
परंतु समझौते के आधार पर अभिनिर्धारण सेटलमेंट नहीं हो सका है, तो लोक अदालत पक्षकारों को ये सलाह देगी कि वे प्रकरण को निपटाने के लिए न्यायालय में दाखिल अपना मामला करें। यानी कि मामला न्यायालय में लंबित नहीं है, दोनों पक्षकार चाहते हैं कि उनका निपटारा हो तो वो लोक अदालत में चले जाएं सीधे। वहाँ पर अगर मामले का सेटलमेंट हो जाता है तो वेल एंड गुड, नहीं तो वो लोक अदालत क्या कहेगी, उनको ये सलाह देगी कि आप अपने मामले का निपटारा न्यायालय के द्वारा करवाएं। तो धारा 19 क्लोज 5 लोक अदालत के क्षेत्राधिकार की चर्चा करता है। दो प्रकार से लोक अदालत, पहले से लंबित मामला लोक अदालत में भेजना और दूसरा बिना लंबित यानी कि मामला अभी कोर्ट में गया ही नहीं है और पक्षकार अपने किसी मामले को सीधे लोक अदालत के माध्यम से निपटाना चाहते हैं, तो दोनों प्रकार से इन मामलों का निपटारा कर दिया जाएगा। और अगर ये निपटारा होता है तो उसे हमने क्या संज्ञा दी, क्या नाम दिया, उसे हम कहेंगे, उस निर्णय को अवार्ड कहेंगे या पंचाट कहेंगे। यहाँ एक बात और ध्यान रखने वाली होगी कि ये जो पंचाट होगा जिसकी हम बात कर रहे हैं, कि अगर मामला पहले से कोर्ट में दाखिल है और लोक अदालत के माध्यम से मामले का निपटारा हो जाता है बीस एक में, तो बाद में समझौते के आधार पर अपना पंचाट दे दिया जाता है, तो ऐसे पक्षकारों को कोर्ट फीस लौटा दी जाएगी। क्या कर दिया जाएगा कि जो कोर्ट फीस लगी थी वो कोर्ट फीस क्या कर दी जाएगी, वापस दे दी जाएगी। तो यहाँ पर फिर कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जब मामला पहले से न्यायालय में लंबित था उसी में कोर्ट फीस होगी, कोर्ट फीस के बिना मामला आप संस्थित कर नहीं सकते। तो आपका मामला संस्थित था, उस समय आपने जो कोर्ट फीस दी थी उस कोर्ट फीस को क्या कर दिया जाएगा, रिटर्न। क्योंकि सेकंड वाला जो ऑप्शन है उसमें तो अभी तक आप कोर्ट में गए ही नहीं है, कोर्ट में जाने से पूर्व ही आप लोक अदालत से मामला निपटाना चाहते हैं, निपट गया, सेटलमेंट हो गया, वेल एंड गुड, नहीं तो अब आप कोर्ट में जाएंगे तब आपको कोर्ट फीस देनी होगी। और पहला, जब कोई मामला कोर्ट में पहले से लंबित है तब आप क्या कर रहे हैं, उस मामले को लोक अदालत के माध्यम से निपटाना चाहते हैं, तब आपको क्या किया जाएगा कि जो सेक्शन 21 है वो ये प्रावधान करता है कि आपको क्या किया जाएगा, उस कोर्ट फीस को लौटा दिया जाएगा। तो मुझे आशा है कि आज इस जुरिस्डिक्शन की बात जो हमने चर्चा की है आपको अच्छी तरीके से समझ आएगी। मैं साथ ही साथ में इसके नोट्स भी आपको पीडीएफ में जो हमारे कॉलेज की गूगल ड्राइव है उस पर आपको अवेलेबल करवा दूंगा। धन्यवाद।